हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं तुलिका और Cook_With_Tulika में आपका स्वागत है। आज की रेसिपी मैंने नहीं, हम सब ने मिल के बनाया है और ये है बिहार का फेमस litti chokha, जिसे हमारे छठ पर्व में जब हम गांव जाते हैं तो वहाँ सारे जेंट्स लोग मिलकर इसे बनाते हैं और इसे आग पे बनाया जाता है। जो गोईठा होता है उस पे इसे बनाया जाता है। सबसे पहले बना है चोखा। आलू, बैंगन और टमाटर का चोखा बनता है। बिहार में हम इसे चोखा ही कहते हैं, बहुत से लोग इसे भरता भी बोलते हैं। और फिर ये बन रहा है litti. litti का जो मसाला है मैंने पहले से ही प्रिपेयर करके रख दिया था। litti का मसाला सत्तू से बनता है और सत्तू में मैंने अजवाइन, मंगरैल, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, धनिया पत्ती, नींबू, नमक, सरसों का तेल और फिर थोड़ा सा अचार का मसाला डालकर इसे बनाया जाता है। और आप देख सकते हैं कि बच्चे इसे कितना एंजॉय कर रहे हैं। पहले तो बच्चों ने बाहर जाकर पटाखा छोड़ा, उसके बाद फिर उसकी सफाई की। अब यहाँ पे litti बनाने के लिए आग जलाने की व्यवस्था हो रही है। तो आग जलाने के लिए यहाँ पे गोईठा का यूज किया जाता है, जिसे कि गाय के गोबर या फिर भैंस के गोबर से बनाया जाता है और इसी आग में litti को पकाया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ भैया और मेरे देवर सब लोग मिलकर इसे आग को बना रहे हैं और बच्चे भी घर बाहर कर कर काफ़ी इसे इंजॉय कर रहे हैं। और यहाँ litti जो है वो बनकर तैयार है। अब इसे भैया आग में डालकर इसको पकाएंगे। तो आग में डालने से पहले आग को अच्छी तरह से बनाना बहुत ज़रूरी होता है। आप देख सकते हैं कि भैया ने आग को कैसे बनाया है। और इस तरह से जब ये आग जल जाएगा फिर इसमें सारे litti को एक एक करके डालेंगे और इसे उलट पुलट कर हमें सेकना होगा। अगर आप इसे एक ही तरफ से छोड़ देंगे तो एक तरफ से पक जाएगा और दूसरी तरफ से कच्चा रह जाएगा या फिर जल भी सकता है। अब सारे litti को निकाल कर फिर से हम इसे आग में डालेंगे। तो आग में डालने से पहले आग को फिर से बिल्कुल राख बना दिया जाता है और जो गर्म राख होता है उसमें इस litti को डालकर लगभग 10 मिनट के लिए ढक दिया जाता है। इससे क्या होता है कि litti अंदर तक पक जाता है और जलता भी नहीं है और खाने में काफ़ी सौंधा सौंधा लगता है। तो आप देख सकते हैं कि 10 मिनट हो चुका है। अब इसे फिर से आग से निकाला जा रहा है और आग जो है वो बिल्कुल राख बन चुका है, लेकिन राख गर्म है तो उसी गर्म राख में litti अच्छी तरह से पक जाता है। फिर litti को निकालकर इसे एक साफ कॉटन के कपड़ा में अच्छी तरह से इस तरह से इसे पोंछा जाता है और litti झाड़ने का भी अपना एक तरीका होता है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि litti कितनी अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। अब इसे हम फिर से दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे और इसमें ढेर सारा घी डालेंगे। जब तक आप litti में ढेर सारा घी नहीं डालेंगे तब तक आपका वो टेस्ट नहीं आ पाएगा। घी डालने के बाद जिस इसको अच्छी तरह से अब हम मिक्स करेंगे और फिर से इसे हम आग पे डाल देंगे। और इस तरह से हमारा litti जो है वो बनकर तैयार है और भैया अब इसे सर्व करने के लिए ला रहे हैं। तो यहाँ litti chokha और दही हम सबने खूब पसंद से खाया और ये काफ़ी टेस्टी बना था। हम लोग जब छठ पर्व में घर जाते हैं तो खूब इंजॉय करते हैं। litti chokha संध्या अर्घ के दिन बनता है। जब हम लोग घाट से वापस आ जाते हैं तो फिर सब मिलकर इसे बनाते हैं और बच्चों ने भी इसे खूब इंजॉय किया। उनको भी नई नई चीज़ें देखकर बहुत ही अच्छा लगता है। फिर हम सब लोगों ने भी खा लिया। तो I hope आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और आप लोग भी इसे खूब इंजॉय किए होंगे।